नमस्कार एकजाम हैपी बाई जहरकन चैनल में आपका स्वागत है तो दोस्तों जूर चुका हूँ मैं यहाँ पर आप सभी सहाएक अध्यापको के आकलन परिच्छा की तियारी को ले करके तो हम आपको बताते चलें आपकी यहाँ परिच्छा जो है वो 30 जुलाई को होने व रखा गया है वो सिर्फ और सिर्फ 250 रुपे रखे गया है लेकिन यदि आप कंप्लिट तियरी करना चाहते हैं तो उसके लिए यहाँ पर जो है आपको 400 रुपे रखे गया है सारे नोट्स जेसी आटी टेस्ट बुक पार्टकरम पर अधारित सारा नोट्स हाँ से लिखा ह हुआ बनाया गया है जो कि इस पेसल आपके जैक मोडल पर अधारित है और चेप्टर वाइज नोट्स यहां पर दिया गया है तो यदि आप अभी तक इस नोट्स को लेकर के नहीं पढ़े हैं तो आप परिच्छा में जाने से पहले एक बार यह नोट्स को अवसे पढ़ होगी इसलिए आप अधी कहिसी भी बजारू किताब की आप यहां पर पढ़ाई कर रहे हैं तो फिर ऐसा ना हो कि जैसा एक बर आपको पच्तावा हो जाए कि दो नमबर और चार नमबर के खातिर फेल किये होती यदि आप पच्तावा नहीं चाहते हैं तो आप एक बर यहा साथ कोर्स भी चाहिए तो पूरे कंप्लीट कोर्स चार सो रुपए में दिया जा रहा है जो कि आपके लिए रामबान सीध होगा और आप यहां से अगर सारे नोट्स पीडिये प्रोटेश को बना लेते हैं तो आपकी सफलता एक सो एक परतीसत निश्चीत है तो आप अभ होते हैं प्रशन की और दिया जाता है कि वह सुमित्र किसके दर्वार में रहते थे अस्वगोस किसके दर्वार में रहते थे नागा अर्जुन किसके दर्वार में रहते थे जिसमें सबसे ज्यादा बार अब तक जो आया है उच्छरक कि किसके दर्वार में रहते थे तो इ यहाँ पर हम आपके लिए series इश्टाट केए trick, Top 100 Series जो आपका चल रहा है, जिसमें आज यह जो आपका होगा trick आपका हो जाएगा, trick आपका यहाँ पर चलेगा, यह 8. 8 trick ठीक है? तो आईए इसको एक trick से याद करते हैं, छोटे से trick के माधिम से आपको दिखाते हैं, क्या हमने बनाया है, तो आप लोग देखते हैं, लिखा हुआ है किसका भेन चला, अरे भाईया किसका भेन चला, बहुत बार आप लोग देखते होंगे, लिखा वरता है किसका भेन चला, और यही ट्रीक से उन सारे प्रस्णों का जबाब आपको मिल जाएगा, ठीक? अब देखेगा यहाँ पर, किसका में देखे को से की बना है, तो इसका मतलब रखेगा कनिस्क, किसका मतलब क्या रखेगा? कनिस्क, औभी का मतलब याद रखेगा वसुमित्र, ए का मतलब याद रखेगा असवगोस, एन का मतलब याद रखेगा नागा अरजुन, और चला मे चो से याद रखेगा चरक ठीक है यानि वसुमित्र हो अस्वघोस हो नागा अरजुन हो चरक हो ये सभी कनिस्क के दर्वार में रहते थे किसके दर्वार में रहते थे कनिस्क के दर्वार में रहते थे देखिए यहाँ पर बना हुआ भी है फिर से देख लिजेगा किसका भे तो आप यहां पर पहुत ज़्यादा गलती करते हैं तो आपको गलती नहीं करना है आपको क्या करना है सही करके आना है तो इसके लिए हम आपको लिए लेकर गया है ट्रिक बस देखते रहीएगा तो देखें हमने आपको बता दिया है कि हम आपको NCRT यहां जैक मोडल पाटकरम का तो प्रशन पराधारित नोट्स देहीं रहे हैं उसके साथ साथ आपको ट्रीक भी देंगे उसके साथ साथ ट्रीक भी दे रहेगे जिससे के आपको उससे भी कनफ्यूजन दूर रहे है और दूसरा यहां पर विभिन राज्यों में आए हुए आकलन परिछा का नोट्स भी दे रहे है प्रशन पत्र भी दे रहे है तो इतनी सारी सुविदा है हम आपके ले करके यहां पर आये हुए है फिर भी आप नहीं जुड़ पाया है जिनके पास नहीं पूझता है जैसी वीडियो पूझता है आप जरूर जुड़ जाईए और यहां से नोट्स को जो पढ़िएगा आपको वो कहीं नहीं मिलने वाला है यह इस तरह का नोट्स आपको हाँ से लिखा हुआ जो कि 100% यह प्रशन छपेगा ही छपेगा तो आप सभी अभी अभी जूड़ जाईएगा जब भी आपको लगे तो चले जानते हैं कि क्या कुछ है देखिए एक बात हम आपको बता दे हमने एक बार पूछा एक स्टूडेंट से पूछा कि यहां पर भारत के राष्टपत के नाम बताओ तो उन बता दिया गल्ति क्या बताया घलति ठीक है वह राष्टपति के ना count Alpha कि मुखमंद्री के नाम बता दिया अब यहाँ पर हमने बौला क्या बोला कि अजी तुम्हारा जी के सायद लोह ए अजी जी के तुम्हारा सायद लोह तरह संचित याद रखिये लो है न legitimately का मतलब यहां पर गुलाम मुलच म गुलाम वक्ष ना जी का मतलब गुलाम वक्ष को रखिए तू से तूगलक वन्स क्या याद रखेगा तूगलक वन्स ठीक है और सायद में सय से है यहाँ पर सायद इसको याद रखेगा सयद वन्स क्या याद रखेगा सयद वन्स और लो का मतलब देखें लो है लो से याद रखेगा लोदी वन्स ठीक है तो जी के तुम्हारा सायद वह कौन हुआ तो अब आपको याद हो जागा तो यहां पर जो दिली सर्त्रत का पहला वन्स हुआ, वो कौन हुआ, गुलाम वन्स हुआ, या ममलुक वन्स हुआ, ठीक है, दूसरा कौन सा वन्स हो गया, खिलजी वन्स हो गया, तीसरा कौन सा वन्स हो गया, तुगलक वन्स हो गया, चोथा कौन सा वन्स हो गया, सयद वन्स हो गया, और पांचवा लोस हो गया, लो कि आपको class 7 में इसको पढ़ना है, मद्देकालन भारत से पहला option हमने यहां से लिया था, कहां से लिया था, आप देख लिये होंगे, और नहीं देखे तो एक बार फिर देख लिजे, पहला option यहां से श्टार्ट होगा, ठीक है, क्या श्टार्ट होगा, पहला आप बोल सकते ह कि प्रीथवी जो है, यह प्रीथवी जो है, सुर्य और चंद्रमा के बीच आ जाता है, पहला option ठीक है, चलिए, फिर क्या बोल सकते है, सो देख लिजे, इसी को, ठीक है, इसी को हम दूसरा option के रुप में यहां पर बोल सकते हैं, इसी को क्या बोल सकते है, दूसरा हम क्या प्रित्वी देखें दूसरा जब प्रित्वी अभी हमने इधर से बोला था इधर से भी तो बोल सकते हैं जब प्रित्वी चंद्रमा और सूर्य के बीच में प्रित्वी आ जाती है यहां पर अब तीसरा आप क्या बोल सकते हैं तीसरा तो तीसरा आप इसमें देखके बोल सकत है कि सूर्य देखे सूर्य और चंद्रमा के बीच में प्रिथवी आ जाती है यह भी सही है कि सूर्य और चंद्रमा के बीच में प्रिथवी आ जाती है यह भी सही है कि सूर्य और चंद्रमा के बीच में प्रिथ भी आ जाती है तो ये भी सही है यानि चार उप्षन में से कोई उप्षन होगा आप बिल्कुल सही करके आईए गब मेरे प्यारे सिशक बंदू और इसी परकार का सारा ट्रिक्स के साथ आप पढ़ना चाहते हैं तो आपको यहाँ पर धेरो सारे ट्रिक्स मिलेंगे जिससे आपसे प्याँ आक्वन पर इच्छा नहीं आप जेसे सी आप यहाँ पर और सारे जितने भी जाम आएंगे स्वाब में इस चैनल के साथ जूड़ करके आप तयारी कर सकते हैं और अपने यहाँ पर बच्चे लोगों को भी जोड़ सकते हैं इसलिए यह चैनल आपके लिए बेश्ट है आज से मैंने सुरुवात कर दी है आपको इसी तरह से सारे क्यूशन्स को हम लेकर के आते रहेंगे और आकवन परिछा को धूआ धूआ आग लगाना है तो अभी के अभी संपूर तयारी के लिए पांसो एक रुपया दे करके जूड़ जाईए तो लाइफ टाइम पस्तावा होगा मेरे प्यारे सिचक बंदू इसलिए आप सभी के सभी जूड़ जाईएगा तो आईए देखते हैं ओप्सन तेखिए या पहला ओप्सन था अब आपको याद आ गया होगा ओप्सन देखिए पहला था जब प्रिथवी सूर्य और चंद्रमा के बीच आ जाती है same लिखिए एकदम direct same लिखिए और कुछ option में डुणडिए क्या करा है जब सूरिय और चंद्रमा सूरिय और चंद्रमा जब सूरिय और चंद्रमा के बीच पृत्वी आ जाते है क्या सही है कि नहीं है सही है ये भी option सही है जब संद्रमा और सूरिय के बीच पृत्वी आ जब संद्रमा और सूरिय के बीच पृत्वी आ जाते हमें नहीं पता भी या मैं सेम लिख लूँए क्या करा है जब संद्रमा तो मCola यहां पर है 22 MARCH 22 APREL 22 MAG या 22 जुन देखें यहाँ पर एक नियत थी fix है कि 200 जल दिवस जो है वो मनाया जाता है आपको 22 तारीकों यह तो fix होगे लेकिन आपको महिना याद करना है कि March कता है या अप्रेल या मई या जुन ठीक है देखें अब आपको मताता है दो प्रस निहा से जुराता है देखें 22 March ठीक है और 22 अप्रेल यह दोनों को याद कर लिजगा यह दोनों बार बार पूछा जाता है ठीक ना तो देखें यह क्या होता है जैसे हम देखेंगे धर्ती की सता तो यह क्या है धर्ती है यह प्रित्वी है और जल इसके क्या होते है इसके उपर होते है तो देखेंगे अब आपको बताते है जल जब इसके उपर है तो यहाँ पर देखें सबसे पहले क्या आएगा मार्च आएगा फिर अप्रेल आएगा तो March आया तो ये उपर हो गया तो 22 March ये हो जाएगा आपका जल दिवस, 22 March को जल दिवस हो जाएगा और इसके नीचे क्या देखे ये प्रिथवी है तो ये 22 का ही डेट रहेगा लेकिन ये April होगा तो 22 April जो है आपका प्रिथवी दिवस हो जाएगा तो बहुत important है 22 March यानि जल बना ली जेगा जल उपर है तो 22 March को जल दिवस और 22 April को प्रिथवी दिवस हो जाएगा ओका चलिए अगला दिखेगा अंतरीज से देखने पर प्रिथवी किस रंग के दिखलाई पड़ती है ये इसको आपको बताते है एक हजार एक वारा आया हुए और यहां पर जो होते सो परतीशत लोग गलत करके बैठते हैं, टा眼, तो इसको सही कैसे किजियेगा, तो देखे हम बता देते हैं, बहुत क्या आता है कि काला को बहुत जादा चाहते हैं, तो बिस एक यह चीज याद रखते हैं, कुछ तो बस बहुत बता दी है भाइ, यह बात नहीं है, आप दोनों चीज़ का confusion दूर करना होगा, ठीक है, आप अंतरीच में है, आप कहाँ पर है, space अंतरीच में है, और अंतरीच से जब आप प्रिथवी के और देखेंगे, ध्यान दिजेगा, जब प्रिथवी के और देखेंगे, तो प्रिथवी का जो है, दो उपर कहने का मतलब क्या है, अंतरीच यात्रीच को उपर, आकास, अकास को देखेंगा, तो अंतरीच यात्रीच यात्रीच जब आकास को देखेंगा, तो ओ दिखाई देगा, काला, देखेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंग प्रित्वी दिखाई देगा प्रित्वी का कलर होता है नीला और उपर देखेगा अकास तो अकास को हम कहते हैं काला ठीक है तो अंत्रीच यात्री को अकास काला दिखाई देता है अंत्रीच यात्री को प्रित्वी नीला दिखाई देता है एकदम कन्फ्यूजन को दूर कर ल बहुत बार आया हुआ, सब एक जाम में आया हुआ, ठीक है, पृत्वी का कितना परतिसत भाग जल समुंद्र से घिरा हुआ, तो देखिए, आपको एक कहानी सुनावत होते हैं, कि जैसे जब समुंद्र में यहाँ पर हमारे सैनिकों का जब बोट चलते रहता है, तो आप दे साथ पानी भी ले करके जाते हैं, ऐसा नहीं है, को समुंद्र का पानी को आप पी सकते हैं, ठीक है, तो यही चीज होता है, सबसे अधिक समुंद्र का पानी है, और वो जो है, आपको देखिए, 97 परतिसत है, कितना परतिसत जल समुंद्र में पाय जाता है, तो 97 परतिसत भ या तीन कोई नहीं तो ठीक है अब आप से पिखले वाले जो जल के मात्रा होती है वह आपका यहां पर है दो परतिसत और इसको हम लोग यहां सूध जल के रूप में भी जानते हैं स्वच जल या पीने योग जल का परतिसत हमारे प्रित्वी पर कितना तो देखें आपको तो 2-3 के बीच में 2-3 पर्षंट के बीच में काथ को आपसन आप Elo apa से ना और तो जिकर यहां झाहना है यह खरकर से दोरिके परसें भी जोग धर आप तो इसी को अपनले लें लेना है तो इसी तरह है उस्यक्ता गुएiciones को अच्छिए तोन सारा देखेगा और इस चेप्टर तो पूरा है कि पूरा इपोर्टेंट है इस पे जितना जल चेप्टर है क्योंकि जल से एक प्रस्ण है तो आपका पका भिढ़ना है ठीक है चलिए अंत्रिच यात्री को आकास की सरंका दिखाई पड़ता है निला काला पीला यहरा आप अंत्रिच यात्री तो उसको काला दिखाई देगा और अंत्रिच से प्रित्वी को देखेगा अंत्रिच यात्री तो उसको काला दिखाई देगा निला दिखाई देगा ठीक है जब प्रित्वी को देखेगा अंत्रिच से उपर अकास की और देखेगा तो काला अंत्रिच स जब प्रित्वी को देगा तो निला एकदम डाउट में नहीं रहेगा यह बारबा प्रशन आ रहा है तो देखिए यहां पर हमने नोट्स भी आपको बना दिया है क्योंकि आपको कनफ्यूजन न रहे आपके लिए हम यहां पर काम करते हैं तो आपको सारी तरह से हमारा टीम जो है यूटूब टीम आपके लिए स्वीधा परदान करते रहता है तो अंत्रीश से प्रित्वी नीचे की और देखने पर यह प्रित्वी निले रंग की दिखलाई पड़ती है ज जल की तीन अवस्थाएं होती है जल की कितने अवस्थाएं होती है तीन अवस्थाएं होती है नीचे नोट से बिनाए हुआ है कि जल की तीन अवस्थाएं होती है ठोस द्रव और गैस ठीक है प्रित्वी पर जल का मुख स्रोत है प्रित्वी पर जल का मुख स्रोत कौन है बरसा का जल, सत्थी जल, भूमिगा जल या कोई नी ठीक है, तो प्रित्वी पर हमारा जो जल है, उसका मुक्षरोत आने का जो होता है, वो आपका होता है बरसा का जल ठीक है, और इसको सूध जल के भी रूप में हम लोग जानते हैं, ठीक है, अब देखेगा, बरसा के जल मे देखिए यहाँ पर sulphur dioxide, nitrogen इसा घुला रहता है, तो यह जल के साथ जब यह gas मिलते हैं, तो यह बना देते हैं, अमल, क्या बना देते हैं, अमल, यानि इस्तित ताजमहल के पीला होने का मुख्य कारण क्या है देखिए जब अमलिय बर्सा है सती बर्सा है धारा बर्सा है कोई बर्सा देखिए आपका अगर असमारक बनाए हुए है या इस मौसम पेंट के हुए है अगर वहाँ पर किसी परकार के बर्सा होती तो आपके उस पें तैटीक आगि नर्य सती ताजमहल का पीला होने का मूख ये कारण आपका अँमलिय बर्सा ना कॉंसी बर्सा है अब लिये बंस ए पट्रमी तो देखिय.. उसमें 203 से नहीं होती है यह पूरभी श्रिवूम पच्पी कि फाइब होग। 110 mm बर्षा होती है पर बर्षा कम होती है ठीक है अगला है भॉम जल के अस्तर में कमी आने का मुख्य कारण क्या है जो हमारा भॉम जल है भॉमी का जल है उसके अस्तर में कमी आने का मुख्य कारण क्या है जन संक्या बरिधी क्रिशिगत उपयोग बर्षा का समान वित्रन या स जैसे होता क्या है कि भौम जल यानि बर्षा का जल भूमी के अंदर risk करकर होता है । जिससे हम लोग यहां पर क्या करते है तो पानी को निकालते हैं टीवियल के माधम से चापकल के माधम से पॉम्प के माधम से तो यह भौम जल का अस्तर भी भी अब धीर-धी डाउन वह र जरहरखन का झाल पूरूष के नाम से किसको जाना जाता है आपको बतादेते हैं यह जल पूरूष जो है अभी तक के एकजाम में यह आपर 5 Also दिया गया है जो जर्खंड विग्जाम हुए है और बहुत ही पोटेंट है । सीमन उराव, कमसी उराव, जगा नुराव या कोई नहीं ठीक है तो जर्खंड का जल पूरुष के नाम से किसको जाना जाता है? तिसका राइट सरच्षन के लिए 2016 में जरकरणे में 30 को पद्धम् सर्षन् आव जा गया। अंकलेस मुंदा शीम लूंदा सीम उराउ या को और नी ठीक है तो ये जल जल सरच्षन पर्यावरन सरच्षन जो जल के लिए इसमें आता है सीमन उराओं जी का नाम तो सीमन उराओं को जल पूरू सीमन उराओं को प्रयार सेल्चन के लिए माना गया ठीक है खेल खेत के फसल सुख जाते है कौन सी बरसा कारण खेत के अमलिय बरसा शोहनिय बरसा चारिय बरसा एक वह नहीं ठीक है तो देखें में लिए परसह होगा वहाँ के जिवुजन तू क्या होगा वो मर जाएंगे और पानिक ओपर शला जाता है किट के फसल क्या होते है जिस छेत्रह में होगे वह सूख जाते हैं फीला पड़ जाते हैं तो यह सब किस्भर किसके करण होता है अमली ये बर्सा कारण होता है, ठीक है, तो राजदंतर सासन का अर्थ क्या है, जनता का सासन, राजदंतर का अर्थ क्या होता है, तो राजदंतर सासन का अर्थ क्या होता है, तो राजदंतर सासन का अर्थ क्या होता है, तो राजदंतर सासन का अर्थ क्या होता है, तो इस हम गरमतलि हो जाता है राज राजा सैंसरा सब्सक्राइब राजतन्तर करदें सब्सक्राइब बघारत में किस पर्वाकर्ट चुनाऊ यहाँ पर पर्तियाच और प्रतियाच और परतियाच दोनोँ यह इसमें से कोई नहीं, तो सबी को जानते है, भारत में जो होता है, जो चुनाओ की परकरिया है, वो अप प्रत्याच रूप से होती है, यानि कोई भी ब्यगती सामने खड़ाओ करके उसको डायरेक्ट नहीं चुना जाता है, बलकि जनता जो है, यहाला लेकिन यहां पर प्रतियाच जो होता है यानि ब्यक्ति सामने खड़ा होता है और उसके सामने ही चुनावा होती है और हाथ खड़ा किया जाता है उसके अधार पर चैन होता है टिक है तो यह होते हैं भारत में voting system है मदान डाला जाता है जिसमें व्यक्ति के सामने नहीं चुनाव किया जाता है बलके विवेक से अप्रत्याच रूप से यानि वहाँ पर खड़ा नहीं होता है तो अप्रत्याच लोक्तांत्री चुनाव पत्ती जो है यहाँ पर भारत में चलता है ठीक है अगला यहाँ प पर प्रत्याच लोक्तंत्र में जनता मदान के द्वरा अपने परत्रेद्यों को चुनती है चलिए नोट्स के लिए हो गया तो नोट्स देखिए आप लोग खरिदे में कोई भी को ताइक नहीं करेंगे क्योंकि यही जो नोट्स है आपको सफलता दिलाने जा रही है और ब परेकार शुनात होता है परत्य चुनात होता है फक्रत्य चुनाओ को सामने खड़ और जनता नीचे उपर जाए उनका चुनाओ करते जिसके तरफ voting जहाँ ज्यादा खड़ा होता है वो यहाँ पर चुनाओ को जितते हैं तो जो सामने अगर चुनाओ का voting होता है तो उसको प्रतियाश चुनाओ करते हैं और जो सामने नहीं ब्यक्ति के चुनाओ होता है उसको प्रतियाश चुनाओ करते हैं तो शीटजर लेंड भारत में किसके सहयोग से संचालित है मध्यान भोजन योजना भारत में किसके सहयोग से संचालित है या प्रशन अब तक 101 बार पूछ दिया गया है यानि आपके जहरखन में ही जो जेटेट है उसमें भी आया हुए थे और इधर एकजाम में भी आपका आया हुआ है बाकी ब पिहार आकलन में पूछा गया है कि मध्यान भोजन योजना जो है भारत में किसके सहयोग से संचालित हो रही है केंद्र सरकार के सहयोग से राज सरकार के सहयोग से केंद्र और राज दोनों के सहयोग से या कोई नहीं ठीक है तो देके मध्यान भोजन योजना जो है वो दो प भारत में स्वरुपतम किस राज में लागू किया गया था ठीक है यही प्रशन जो है आपको आप देखिएगा तो जेटेट 2016 में आया था अब आप यहां पर बताइए यह प्रशन जेटेट 2016 में आया और बहुत लोगों ने गलती किया था इस प्रशन को और यह कहां से मिल र जारकंड या केरल ठीक है तो देखिए मध्यान भोजन योजना मिड़े मिल योजना जो है सवरुपतम भारत के तमिलाडू राजमिर लागू किया गया था तो इस तरह से आप देखिएगा तो जेटेट में भी आपको यहीं से पूछा जाता और आपको सारे नोट से यहीं चलाई जा रही है आकर उसका उदेश ही क्या था क्यों मध्यान भोजन योजना लागू किया गया था तो है बच्चों का नमांकन बढ़ाने के लिए बच्चों का नमांकन बढ़ाने के लिए बी में है बच्चों की उपस्थिति बढ़ाने के लिए सी में है बच्चों का अस्तर में सुधार करने के लिए और D में है सभी तो देखिए इसका right answer जो हो जाएगा वो आपका सभी हो जाएगा क्योंकि मध्यान भोजन यूजना लागू करने का सिर्फ एक मकसद नहीं था विभीन उदेश्यों से मध्यान भोजन यूजना को लागू किया गया है तो सब सबसे पहला तो मध्यान भोजन का सबसे पहला औरमुपो देशता बच्चों का नमांकन बढाने के लिए क्योंकि बच्चे जो नहीं ठारते ही मिल पाता है उसके लिए उनका स्वास्त बिलकुल शहीड है तो बच्चों का पोषन अस्तर में बढ़ावा देने के लिए यह चलाया रहा है तो इस तरह से राइट एंसर सभी हो जाएगा ना आप देखेगा कितना सही कर पा रहे हैं आप लोग भी जल्दी जल्दी है पर टीकिंग किजिएगा हमारे सा ठीक है भारती राष्टी कांग्रेश की अस्थापना किसके द्वारा की गई आपका यह जार्ज यूल या कोई नहीं आपका यह जार्खण भी जो एक्जाम हुआ है उसमें यह आया है अब देखेगा अगला भारत में सार पर्थम आम चुनाओ काब हुए एक हजार एक बार पूछा है मेरे प्यारे मित्रो एक दूबार की बात मत कई एक हजार एक बार प्रोश्ट न पूछा है और आप कहिएगा कहां से तो बता ये ENCRT का टेस्ट बुक कलास आठ एकसरसाइज तीन में छपा हुआ है न तो टेस्ट बुक पढ़िएगा तो तो निकलेगा न तो भारत में सवर उपर था हम आम चुनाव 1952 में हुआ था जहरकंड को कितने लोग सबाझ च्हेतर में विभाजित किया गया अप सभी जानते होंगे भारतिये संसद मिलकर बनता है जो भारतिये संसद होता है वो किसको मिल कर बनता है, क्यों कोन उसमें होता है, राष्टपती होते हैं, राजसभा होते हैं, लोक्षभा होते हैं, कोई नहीं, या सबी, ठीक है तो देखे भारत का जो सौनसद होता है उसमें राष्टपती भी होते हैं, राष्टपती भी होते हैं और लोक्षबास सौनसद भी होते हैं ये तीनों को मिला करके ही भारत का सौनसद का निर्मान होता है तो इसका राइट एंसर देखे हो जाएगा E, सौभी यानि लगता है, हौल के प्रशनाता है, अब इकलास एटे में है, बताइए, तो आप लोग पॉड़ते नहीं है, तो कहां से आएगा, तो देश का प्रथम नागरिक कोन होता है, प्रधान मंतरी, राष्ट पती, उपराष्ट पती और राज्यपाल, तो देश का प्रथम नागरिक जो है, वो होता है, आपका राष्ट पती, तो इसका प्रथम नागरिक राष्ट पती होता है, अगला प्रशन है, देश में कोई भी कानून किसके हस्ताचर के बाद लागू होता है, प्रधान मतरी, राष्ट पती, उपराष्ट पती है, कोई नहीं किसके हस्ताचर के बाद स्ब्सक्राइब सिल्भ करके सारा नोट्स देख लिए इपोर्टेंट की जाती है परधान मंत्री राजपाल उच्टम नियाले या स्वभी तो देखे राष्ट पती के द्वारा जो नियुक्ति की जाती है ना परधान मंत्री की भी नियुक्ति राष्ट पती के द्वारा राजपाल का भी नियुक्ति पती ये के दवारा होता है, एनि एकर एंसर सभी में जाएगा, सभी एकर राइट एंसर होगा, ठीक है, आपात इस्थिती में पूरे देश में कानून का बागडोर केकर हाथ में होता है, बताना है भाई, तो केकर हाथ में होगा, बताईएगा, तो यहाँ पर जो हाथ में होत पते के पूरे देश के बागडोर है वह आपका होता है अगला है चीज कौन होता है और देखिए आप लोग सोब कोई बनाई होंगे कितना हलका की उचन Алता है इक मैंन जो आपको सोब लिख दिए है कलास एट है कसरशई तीन पढ़िये ना सब मिल रहे हुए में उपर राष्ट पती परधान मंत्री राष्ट पती या कोई नहीं तो तीनों सेना का जिए अधियच होता है वो होता है यहां पर आपका राष्ट पती आज समझे कि 1,000,001.,004,001,002,000 इक बार आया मेरे दोस्थ तो आपका बहुलिएगा नहीं ना बहुलिएगा तो एक नमर आपका बहुल जागा संविधान के उनसार राजसभा में धिक्तम कितने सदस हो सकते हैं धिकतम कितने सदस हो सकते है दो سबचास 252, 242 या 258 तो राज सभा हमें कितने होते हैं बताइए है जल्दी बताइए गा तोब तो पता चले गहा तो राज सभा में आपका कितना होते हैं 250 होते हैं एकरो कोनो काम nggak कई यह दूसर 512 बार अब तक पुछ दिया गहे तूसरी 51 लोगकी नमबर है तो देखिए केकर केकर लग की नमबर जाता है तो सब कोई देख के पढ़ लिजेगा राजसभा में राष्टपती के द्वारा कितने सदसों को मनोनित किया जाता है राजसभा में राष्टपती के द्वारा कितने सदसों को माना किया जाता है जेटेट 2013-2016-2019 था कहां से तो कलासेट के एक सरसाइज तीने से तो आपका आकलन पर इच्छा है तर ना आएगा इवेन करेगा एक दम आ रहा है तर कितना होता है 12 सदस को मनोनित करते हैं राजसभा में राजपति के द्वारा कितने सदस 12 सदस को मनोनित किया जाता है लोगशभा का कारेज़काल कितने बर्शों का होता है दिखतम सदसों की संख्या कितनी होती है बताइए 550, 550, 545 या कोई नहीं, 1001 बारी पूछ दिया गया है, और जहरखन में तो 101 बारी प्रोशन पूछ दिया गया, जहरखन की बात हम बता रहे हैं, तो लोक्षभा में अधिक्तम सदसों की संखियां जो होती है, वो होती है 550, कितना होता है 550, लोक्षभा में निर्वाची सदसे कितने होते हैं, देखिये 550, कूल होता है, लेकिन सब सदस का लग-लग बाठा हुआ है, कि निर्वाची सदसे कितना होगा, तो 550 होगा, कि 543 होगा, तो लोक्षभा में जो निर्वाची सदस होते हैं, वो आपका होते हैं 543, कितने होते हैं 543 होते हैं, ठीक है, लोगसभा में राष्टपती द्वारा निर्वाची सदस होते हैं, जिसे राजसभा में कितना सदस के मनोनन करते हैं, राष्टपती, बारगों के करते हैं, कितना के करते हैं, बारगों के करते हैं, किस में, राजसभ बहुत दिन से आप लोगो एक ट्रीक हम दे रहे हैं और सौब ना याद कर रहे हैं अगर याद होगा तो याद रखेगा दूसरा का भई या दूसरा दूसरा भई या बहुजी ना तो दूसरा तो दी से हो गया देखिए दिवतियक सदन दिवतियक और उ से हो गया देखिए उच सदन और एस से हो गया देखिए अस्थाई सदन और रा के मतलब हो गया देखिए रा का मतलब है राज्यसभा यानि राज्यसभा के का का कहल जाता है तो दिवतियक सदन या दूसरा सदन कहा जाता है उच सदन कहा जात ना तो दूसरा में डी से दिवतियक सदन और अस्थाई सदन और अस्थाई सदन या उपरी सदन एस से आस्थाई सदन और अरे का मतलब है राज सभा यानी राज सभा के सवऑ नाम दिया जाता है सथाई ऊच-व 1987 राज अब इतना से सस्ता नहीं मिलेगा आपको समझ गया बहुत सस्ता में नोट्स पीडिये वीडियो सारा आपको तैयारी करवाद रहें आप सिछक हगन के हित को ध्यान में रखते हैं और हमर यूटूग चैनल तो मेगा उपर में यह कहता है कि सब सिछक पढ़ें और सभी सिछक आकलन पास करके 2000 रुपया बढ़ा है और पर्मानेंट हो जाई इह तो हमर आस है ना तो चलिए लोग सभा को का का कहल जाता है राज सभा के तो देख लिए ना अब लोग सभा के का कहल जाता है प्राथमिक सदन अस्थाई सदन निम्न सदन या सभी ठीक है तो एक बार आप लोग दूसरा समझ गया है अब देखिए घाल दूसरा में बड़ा मजा आएगा यह पान लोग लो ना लोग के मतलब है देखिए यहां पर लोग सभा सभा के इने वला सभी पान मतलब शबान तो लोग सभा के प्राथमिक सदन ना यानि योग सभा के क् लोकसभा को प्राथमिक सदन भी कहा जाता है और स्थाई सदन भी कहा जाता है और निम्न सदन भी कहा जाता है एक के कर यह पान लो याद रखो भाईया लोकसभा में लोन लगल है तो पान लो न तो पान लो मने पान लो ठीक है अब दूसरा यह देखिए दूसरा दूसरा में आरे से है राजसभा तो देखिए जब लोगसभा और राजसभा एक के साथ पढ़ाई होता है न तो इह है ट्रिक चलता है पान लो दूसरा जिसमें लोगसभा भी और राजसभा भी एक के तूरी हो जाता है समझ गया है तो अब अब देख लिए न क्या कहा जाता है आए यहां पर ट्रीक भी आपको हम बना दियें क्योंकि आप लोग हमारे साथ जूड़े हैं हमारे सिछक बंदू नोट्स परचेच कर रहते हैं यहां देखिए पान लो लो अब देखिए कभी कभी पूछता है कि लोग सभाव राजसभाव में अंतर का ट्रीक एक के पर बता दीजिए तो लिजिए आप सभी के और असान कर देते हैं एकदम जिंदगी में ना भूलाइएगा ना सब को नोट्स परचेच कर लिएगा अभी जितना लोग देख रहे देखिए लोग सभा राजसभा हम एक के बार याद रखते हैं पान लो दूसरा देखिए पान लो दूसरा जह हुआ न यहां से एक हो गया पान लो लो का मतलब है देखिए लोक्षभा यानि लोक्षभा के कहा कहो जाता है एने वाला सब लोक्षभा हो जागा और दूसरा यहां से श्टाट होगा यहां तो एने वाला सब राज सभा हो जागा ठीक है तो लोग सभा के कहा कहते हैं देखिए सब लिखा लाए एकदम पका पॉप तो लोग सभा के देखिए नीमन सदन कहते हैं N से निम्न सदन हो गया, A से अस्थाई सदन हो गया, और यहाँ पर P से प्रात्मिक सदन हो गया, यानि प्रात्मिक सदन, अस्थाई सदन और निम्न सदन सब लोग के सभा के कहल जाता है, ठीक है, अब देखेगा, दिवतियक सदन, उच सदन, और यहाँ पर है आपका अस्था सब्हें यह सबी राज सभा को कहल जाता है ठीक है अब देखे अगला है यहां और दुसरा वह देत थीं तो सब राज निती सास्र में अगर पूरा 100% मार्स उठाना है तो पस यह नोट्स पढ़िएगा और कहों ही मज जाईएगा जहां जाईएगा खाली धोखाओ रहा है खाली किता बुयोला पढ़िएगा टेस्ट बुक कोई और ना जुड़िएगा तो टेस्ट बुक पढ़ लिजेगा अब मिल जागा लोक सबहर में महीलाओं के लिए कितनी सीट आरचित है बारा पर तीसाथ 14 पर तीसाथ 18 पर तिस तर लोग सबहर में महीलाओं के लिए जो है वो सीट कितना रिजर्व किया गया है तह आप सुब जानते हों में